हेलो स्टूडेंट्स, तो आज का हमारा टॉपिक है महात्मा गांधी और उनके जीवन से जुड़े हुए महत्वपूर्ण तथ्य। ठीक है, आज के हम पीडीएफ में पीडीएफ से जो है ये डिस्कस करेंगे। तो देख लेते हैं, अभी तक हमारे भारतीय अर्थव्यवस्था वाले में भाग चार तक आया है और अब एक जो है अंतिम भाग आएगा पंद्रह या बीस मिनट का, तो उसमें आपका पूरा अब कवर हो जाएगा। तो इन पांच भाग के अंदर आपके जो भी अर्थव्यवस्था से प्रश्न बनते हैं, उम्मीद है इन्हीं में से कोई ना कोई बनेगा। ठीक है, गांधी जी देखो, <clears throat> गांधी जी की बात करें तो आज का टॉपिक हमारा अभी का महात्मा गांधी संक्षिप्त परिचय, उनके जो दक्षिण अफ्रीका की यात्रा है, वहाँ पे जो संस्थाएं बनी हैं, उनके सत्याग्रह आदि ये सब है। देखो, गांधी जी मेरे खुद के भी एक आदर्श व्यक्तियों में से एक है और दुनिया में बहुत सारे, जितना कहा जाता है कि गांधी जी को आप जानते हो तो उतना ही आप उन्हें फिर मानते भी हो, लेकिन ज़्यादातर जो लोग जानते भी बहुत कम हैं, जो पढ़ते हैं वही थोड़ा बहुत जानते भी हैं। तो देख लेते हैं, दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर यानी 1869 में पोरबंदर गुजरात में इनका जन्म हुआ है, तो ये तो आपको मालूम ही है। ठीक है, वास्तविक नाम है मोहनदास करमचंद गांधी, माता का नाम है पुतलीबाई, पिता का नाम है करमचंद गांधी। ठीक है, पत्नी का नाम है कस्तूरबा गांधी, जिन्हें वो बा भी कहते थे। 1883 में यानी कि 14 वर्ष की आयु में इनका विवाह हुआ था। ठीक है, इनके चार पुत्र थे, हरीलाल, रामदास, मणिलाल, देवदास। हरीलाल के जीवन पे एक मूवी भी बनी हुई है, है ना, गांधी माय फादर। और इनके पांचवें पुत्र का माना जाता है जमनालाल बजाज को। ठीक है, गांधी जी का पांचवा पुत्र, तो एक उपाधि है, तो चार पुत्र थे इनके। अब बात करते हैं 1891 में इन्होंने बैरिस्टर की परीक्षा उत्तीर्ण की, है ना। तो देखो, बैरिस्टर जो अंग्रेजों के ज़माने में जो वकालत की पढ़ाई विदेश से कर, करते थे उन्हें बैरिस्टर कहा जाता था। जैसे आपने बैरिस्टर मुकुंदी लाल का नाम सुना है ना, तो वो बैरिस्टर हो गए। ठीक है, जैसे आपने सुना होगा कि एडवोकेट, है ना, एडवोकेट सुना है और लॉयर, तो जिसने लॉ की पढ़ाई की है तो वो लॉयर हो जाता है, लेकिन जो उसको प्रैक्टिस भी कर रहा है कोर्ट में तो वो एडवोकेट हो गया। तो ये डिफरेंस है। और बैरिस्टर तो ब्रिटिश काल में ये होते थे जो विदेशों से पढ़ के आते थे, ठीक है, कानून की पढ़ाई। तो 1891 में बैरिस्टर की परीक्षा इन्होंने पास की लंदन में और फिर बम्बई आए। एक मुस्लिम व्यापारी दादा अब्दुल्ला या अब्दुल्ला सेठ ने इन्हें अपने मुकदमे को लड़ने के लिए अफ्रीका जो है आमंत्रित किया। ठीक है, इस सिलसिले में 1892 में दादा अब्दुल्ला के मुकदमे की पैरवी के लिए दक्षिण अफ्रीका गए। तो यहाँ पे देखो कई सारे प्रश्न जो होते हैं गांधी जी के जीवन से बन सकते हैं और सिलेबस में भी आपने देखा होगा कि महात्मा गांधी के बारे में काफ़ी दिया हुआ है। जहाँ वे सर्वप्रथम नटाल बंदरगाह पर उतरे। सात जून अठारह सौ तिरानवे को गांधी जी ने डरबन से प्रिटोरिया जाने वाली ट्रेन पकड़ी थी।
ठीक है, जब उनके जीवन की एक महत्वपूर्ण घटना घटी थी, उस दिन गांधी जी के पास उसी ट्रेन की प्रथम श्रेणी का टिकट था, लेकिन रंग भेद के कारण उन्हें तृतीय श्रेणी में जाने को कहा गया। मतलब टिकट उनके फ़र्स्ट क्लास का था तो थर्ड क्लास में, लेकिन मजबूरी में उनको बोला है, क्योंकि जो गोरे लोग होते थे, ब्रिटिश होते थे, अंग्रेज़, वही फ़र्स्ट क्लास में जा सकते थे। नहीं जाने पर उन्हें पीटर मारिजबर्ग स्टेशन पर धक्का देकर उतार दिया गया। ठीक है तो पीटर मारिजबर्ग ये स्टेशन पूछा जा सकता है है ना, किस स्टेशन पर गांधी जी को जो है जबरन नीचे उतार दिया गया, और आज यहाँ पे गांधी जी की जो है वर्तमान में मूर्ति भी यहाँ पर स्थापित है। ठीक है, बाकी आगे देखते हैं दक्षिण अफ्रीका में क्या-क्या गांधी जी ने किया है। 1894 में नटाल इंडियन कांग्रेस की स्थापना की गई। 1903 यानी 1903 में इंडियन ओपिनियन साप्ताहिक पत्र निकाला। 1904 में फिनिक्स फार्म यानी फिनिक्स आश्रम की स्थापना की। तो गांधी जी के दो महत्वपूर्ण आश्रम थे अफ्रीका में, उनमें से पहला है फिनिक्स फार्म 1904, दूसरा है 1910 टॉल्स्टॉय फार्म। ठीक है, टॉल्स्टॉय जो थे, जिन्होंने वॉर एंड पीस बुक भी लिखी है, इनके जीवन से गांधी जी काफ़ी प्रभावित थे, तो इसी नाम से उन्होंने दूसरा आश्रम जो है वहाँ पे स्थापित किया था। ठीक है, इस जो टॉल्स्टॉय फार्म है इसकी स्थापना कॉलेन बारब की सहायता से जोहान्सबर्ग में की गई थी। अब बात करते हैं आगे कि गांधी जी जब अफ्रीका से भारत आए, ठीक है, तो वहाँ पूरा अफ्रीका में वे अपने सत्याग्रह, भूख हड़ताल आदि सब कुछ अनुभव ले चुके थे अपना, और उस अनुभव का फिर भारत में उन्होंने उपयोग किया। तो 9 जनवरी 1915 को गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत आए, इसीलिए 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस भी मनाया जाता है। गांधी जी ने गोपाल कृष्ण गोखले को अपना राजनीतिक गुरु बनाया। प्रथम विश्व युद्ध के दौरान लोगों ने सेना में भर्ती कराने के लिए प्रोत्साहित करने के कारण कुछ लोगों ने इन्हें भर्ती कराने वाला सार्जेंट कहा। ठीक है, तो गांधी जी को प्रथम विश्व युद्ध के दौरान भर्ती कराने वाला सार्जेंट भी कहा गया। 1916 में गांधी जी ने अहमदाबाद के करीब साबरमती आश्रम की स्थापना की। ठीक है, साबरमती का आश्रम का पहले नाम था सत्याग्रह आश्रम, मूल नाम, तो ये भी याद रखना है आपको फैक्ट। ब्रिटिश सरकार ने गांधी जी को केसर हिंद की उपाधि दी थी। ठीक है, जिस उपाधि को गांधी जी ने बाद में जब जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ तो उस उपाधि को लौटा दिया था। गांधी जी ने नवजीवन गुजराती में प्रकाशित किया और यंग इंडिया अंग्रेजी का संपादन भी किया है। हरिजन पत्र का प्रकाशन 1933 में किया गया था। गांधी जी की जो आत्मकथा है the story of my my experiment with truth, सत्य के साथ मेरे अनुप्रयोग, ठीक है, तो ये पूछ सकते हैं। गांधी जी का प्रिय भजन है वैष्णव जन तो तेने कहिए, ये नरसिंह मेहता ने लिखा था।
गांधी जी के नेतृत्व में तीन बड़े जो संघर्ष थे, एक चंपारण ने 1917 में सत्याग्रह, पहला सत्याग्रह भारत में, और सत्याग्रह का जो पहला प्रयोग किया गांधी जी ने वो किया था अफ्रीका में, ठीक है। तो तीन बड़े जो उनके संघर्ष हैं भारत में वो थे चंपारण 1917, अहमदाबाद, अहमदाबाद में मिल मजदूरों के समर्थन के लिए भूख हड़ताल वो है 1918, पहली भूख हड़ताल है 1918, ठीक है। अगर पूछेंगे गांधी जी ने पहली भूख हड़ताल कब की, तब आएगा 1918। गांधी जी ने पहला सत्याग्रह कब किया, तब आएगा चंपारण 1917। फिर है खेड़ा सत्याग्रह 1918, तो ये हो गया। इसके बाद देखते हैं गांधी जी ने असहयोग आंदोलन 1 अगस्त 1920 को शुरू किया और इस आंदोलन को चलाने के लिए तिलक स्वराज फंड की स्थापना की है। इस आंदोलन में सबसे पहले गिरफ्तार हुए थे मोहम्मद अली जिन्ना, ठीक है। अच्छा, फिर है गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत 12 मार्च 1930 को की, ठीक है। आज़ादी के दिन गांधी जी जो थे वो बंगाल में नोआखली, नोआखाली नामक जगह पे थे आज़ादी के समय, यानी 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। गांधी जी की हत्या का जो मुकदमा था, गांधी जी की हत्या कब हुई थी? 30 जनवरी को। उस दिन शहीद दिवस मनाया जाता है, 30 जनवरी 1948 को दिल्ली के बिरला हाउस में नाथूराम गोडसे ने उनकी हत्या की और उनकी हत्या का मुकदमा नाथूराम गोडसे के अलावा गोपाल गोडसे, मदन लाल पहवा, विष्णु करकरे, दिगंबर बांगरे, दामोदर वीर सावरकर और नारायण आप्टे पर चला। नाथूराम गोडसे और नारायण आप्टे को फांसी की सजा हुई है, ठीक है। तो नाथूराम गोडसे का नाम सभी लोग जानते हैं, लेकिन नारायण आप्टे का नाम कम लोग जानते हैं, तो ये भी याद रखना है आपको, है ना, कि गांधी जी की हत्या के मुकदमे में किन दो व्यक्तियों को फांसी हुई है, नाथूराम गोडसे तथा नारायण आप्टे। नेक्स्ट है <clears throat> गांधी जी की हत्या के मुकदमे में जिन्होंने सजा सुनाई थी वे जज का नाम है आत्माचंद अग्रवाल, ठीक है। तो ये नई वाली जो लूसेंट बुक की बुक है उससे मैं आपके लिए पीडीएफ बना रहा हूँ, जिनके पास नई बुक नहीं है तो जो भी मैटर उसमें नया आया है वो आपको मिलता रहेगा, ठीक है। इससे आपको क्या है, नई बुक खरीदने की ज़रूरत नहीं है, केवल अपडेटेड जो थोड़ा बहुत होता है वो पढ़ना पड़ता है, बाकी आपको पढ़ना वही है जो आपके पास बुक है, ठीक है। जो भी बेसिक बुक अच्छे से पढ़ लेता है, लूसेंट परीक्षावाणी, और आपने लूसेंट हिंदी पढ़ी है, बाकी आप एक्स्ट्रा थोड़ा बहुत पढ़ सकते हो चीज़ों को, लेकिन इन्हीं किताबों को अगर आप अच्छे से करते हो तो मैक्सिमम चीज़ें आपको यहाँ से मिलती है, मतलब ये सिलेक्शन आपको दिलाने की वो रखता है, इतना मैटर जो है। भारत का एकमात्र समाचार पत्र हिंदू था जिसने गांधी जी की हत्या के समाचार को पहले पन्ने पर स्थान नहीं दिया, क्योंकि वो केवल उस समय उसमें पहले पेज पे विज्ञापन आते थे, ठीक है, एक कारण ये हो गया।
दो अक्टूबर 2005 को पीटर मारिट्जबर्ग पर गांधी जी की प्रतिमा लगाई गई। ये वही स्टेशन है जो अभी हम बता रहे थे कि गांधी जी को जिस स्टेशन पर जबरन उतारा गया या नीचे फेंका गया। तो 2 अक्टूबर 2005 को यहाँ पर गांधी जी की प्रतिमा लगाई गई है, ठीक है। चार जुलाई सैंतालीस को ब्रिटिश संसद में भारतीय स्वाधीनता विधेयक पेश किया गया। पंद्रह जुलाई को हाउस ऑफ कॉमन्स ने और सोलह जुलाई को हाउस ऑफ लॉर्ड्स के द्वारा इसे पास कर दिया गया, ठीक है। तो जैसे हमारा होता है निम्न सदन हाउस ऑफ कॉमन्स है और फिर उच्च सदन हो गया राज्यसभा, तो हाउस ऑफ लॉर्ड्स। अट्ठारह जुलाई को ब्रिटिश सम्राट का हस्ताक्षर हो गया, तो इस प्रकार से पारित हो गया भारतीय स्वाधीनता विधेयक अट्ठारह जुलाई को, ठीक है, ब्रिटिश सम्राट के हस्ताक्षर के साथ। पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को दो डोमिनियन भारत और पाकिस्तान में बांट दिया गया। चौदह अगस्त को पाकिस्तान अधिराज्य, पंद्रह अगस्त को भारतीय अधिराज्य की स्थापना होगी। ये सब इसमें भारतीय स्वाधीनता विधेयक में लिखा गया था, ठीक है। भारत की आज़ादी के समय इंग्लैंड के सम्राट जॉर्ज षष्ठम थे और ये भारत के अंतिम सम्राट भी थे और कॉमनवेल्थ नेशंस के पहले प्रधान भी ये थे। तो ये तो होगी डिटेल गांधी जी के से संबंधित थोड़ा तथ्य थे, ठीक है। तो गांधी जी के व्यक्तित्व में आपको जानना है तो उनकी आत्मकथा वगैरह पढ़ो, उनकी जो गीता लिखी है उन्होंने अनासक्ति योग कौसानी में, वो पढ़ सकते हो, ठीक है। जब आप उस व्यक्ति को जानोगे तो आप फिर मानोगे भी कि ये व्यक्ति कुछ अलग ही था, ठीक है। तो गांधी जी के काम को खारिज नहीं किया जा सकता, जो उनका योगदान है, है ना। उन उन चीज़ों से देखो ये हो सकता है कि सह, कोई सहमत है, कोई सहमत नहीं है। तो आज के लिए इतना ही है अभी, धन्यवाद।